इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं HFCL लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स को डिस्क्लोज कर दिया। तो लेफ्ट में आपको स्टैंड लोन डेटा देखने को मिलेगा और राइट साइड में कंसोलिडेटेड। तो कंसोलिडेटेड हम लोग कवर करेंगे और देखेंगे कंपनी के जो नंबर्स है वो कैसे रहे। तो सारे फिगर करोड़ में है। जो क्वार्टर थ्री की जो कंपनी की अर्निंग्स है वो आपको इधर देखने को मिलेंगी, देन क्वार्टर टू की, देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स। तो पीडीएफ दोस्तों काफ़ी बड़ा हमें देखने को मिला, तो आप वीडियो की क्वालिटी एचडी में करके देख सकते हैं, तो आपको नंबर सारे क्लियरली दिखेंगे। अगर स्टिल आपको नहीं समझ में आते हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको इस पीडीएफ का लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप खुद से भी इन डिटेल में इसको एनालाइज कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कंपनी की टोटल इनकम। तो लास्ट में आपको क्वार्टर थ्री की बाईस की अर्निंग्स है, यहाँ पे क्वार्टर थ्री इस बार की, देन क्वार्टर टू का डे-, डेटा। तो ईयरली इनकम की बात करें तो 1110 करोड़ से 1079 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 1128 करोड़ से 1079 पे। तो इनकम में तो गिरावट क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें देखने को मिल रही है। टोटल अगर एक्सपेंसेस की बात करें जो कि होते खर्चे, तो ईयरली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो 974 करोड़ से 971 पे आ गया और क्वार्टरली 1035 से 971 पे। तो जिस तरीके से इनकम कम रही तो खर्चे भी क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे हमें कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो दिसंबर 2022 में 101 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 82 करोड़ पे आ गया और क्वार्टर टू में 70 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 82 पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो प्रॉफिट बढ़े हैं काफ़ी अच्छे, बट ईयरली बेसिस पे गिरावट इस बार देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में। ईयरली प्रॉफिट कम रहे तो ईपीएस भी 0.69 से 0.58 पे आ गया और क्वार्टरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 0.50 से 0.58 पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़े और कम हुए, सेम रिफ्लेक्शन हमें अर्निंग पर शेयर में भी क्वार्टर और ईयरली देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों मिक्स तरीके के रिजल्ट हमें देखने को मिल रहे हैं। तो आपके पास HFCL के कितने शेयर्स हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।